कोलकाता रेप मर्डर मामले की सुनवाई के दौरान अदालत का माहौल बेहत गंभीर था लेकिन सॉलिसिटर जनरल तुशार महता की एक दलील पर पश्चिम बंगाल सरकार की ओर से पेश हुए सीनियर वकील कपिल सिब्बल हंस पड़े इस पर सॉलिसिटर जनरल ने कपिल सिब्बल से कहा कम से कम हंसिये तो मत दरसल मामले की सुनवाई के दौरान सॉलिसिटर जनरल केस डाइरी का हवाला देते हुए बता रहे थे कि पुलीस को कब जानकारी दी गई मामले में कितनी लापरवाही बढ़ती गई इस पर कपिल सिब्बल मुस्कुराने लगे कपिल सिब्बल को देख सॉलिसिटर जनरल को गुसा आ गया उन्होंने कहा किसी ने अपनी जान गमवाई है कम से कम हंसिये तो मत that is what dd is that somebody has lost that according to the इतना ही नहीं, कपिल सिब्बल ने बहस के दौरान स्विस बैंक का जिक्र किया, उन्होंने कहा कि सोशल मीडिया में चलाया जा रहा है कि मेरा स्विस बैंक में अकाउंट है, इसी पर सॉलिसिटर जनरल तुशार महता ने कहा कि आपके स्विस बैंक की बातें सोशल मीडिया मे जिस आदमी ने डालनी शुरू की थी वो अब आपका ही एक क्लाइंट है Chief Justice D.Y. चंदरचूर Justice J.B. पारदीवाला और Justice मनोज मिश्रा की पीठ ने सुनवाई के दौरान बचाव पक्ष के वकील कपिल सिब्बल से कई करे सवाल किये जब बात अप्राक्तरितिक मौत के मामला दर्ज गरवाने के वक्त की हुई तो सिब्बल के जवाब पर पहले Justice मनोज मिश्रा और फिर Justice J.B. पारदीवाला ने काउंटर क्वेश्चन्स किये एक वक्त ऐसा आया जब Justice पारदीवाला के सवाल पर सिब्बल को कोई जवाब नहीं सूझा और वो हक्का बक्का रहे गए अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें